Good morning students, कैसे हो? बारिश वारिश हो रही है, सुबह से ही मौसम भी अच्छा हो रहा है। अपन लास्ट में देख रहे थे <clears throat> कि बैक्टीरिया कोशिका की संरचना कैसी होती है, कौन कौन से बैक्टीरिया है जिनसे बीमारी होती है। इसके अलावा लास्ट में अपन ने देखा था कि जैसे हैजा है, विब्रियो कोलेरी से होता है, टाइफाइड साल्मोनेला टाइफस से होता है, ये सारे अपन ने देखे थे। अब देखते हैं अपन बैक्टीरिया में किसके द्वारा जनन होता है। तो देखो मैं आज आपको एनसीईआरटी लाइन टू लाइन पढ़ा रही हूँ। आज क्या कर रही हूँ मैं, एनसीईआरटी लाइन टू लाइन पढ़ा। अब इसमें दे रखा है बैक्टीरिया प्रमुख रूप से कोशिका विभाजन द्वारा प्रजनन करते हैं। मैंने अंडरलाइन कर रखा है। बैक्टीरिया क्या करते हैं आपके कोशिका विभाजन के द्वारा क्या करेंगे, एक बैक्टीरिया होगा उसमें कोशिका विभाजन होगा, फिर दूसरा बैक्टीरिया बन जाएगा, फिर दूसरे में होगा, फिर तीसरा बन जाएगा, ऐसे कंटिन्यू क्या आता है, चलता रहता है। अब जब परिस्थितियाँ विपरीत होती है, मतलब वातावरण में नमी नहीं है, प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, उस परिस्थिति में क्या करेंगे, बीजाणु बनाएंगे। बीजाणु वो संरचना होती है जिसके चारों ओर एक आवरण पाया जाएगा। जैसे ही परिस्थितियां अनुकूल हुई तो इन बीजाणुओं से परिवर्तन होकर नए जीव का निर्माण बन जाएगा। ठीक है, तो बैक्टीरिया में कोशिका विभाजन के द्वारा जनन होता है और विपरीत परिस्थितियों में बीजाणु निर्माण के द्वारा। अब इनमें लैंगिक प्रजनन भी करते हैं। बैक्टीरिया क्या करते हैं आपके, लैंगिक प्रजनन भी करते हैं। इसमें क्या होगा, एक बैक्टीरिया का डीएनए दूसरे बैक्टीरिया के डीएनए से क्या हो जाएगा आपके, एक्सचेंज हो जाएगा, स्थानांतरित हो जाएगा। और इसको क्या कहते हैं, स्थानांतरण विधि, ट्रांसफ्यूजन। तो <clears throat> लैंगिक जनन किस विधि से करते हैं, स्थानांतरण विधि से। इसमें एक बैक्टीरिया का जेनेटिक मटेरियल दूसरे बैक्टीरिया में चला जाएगा और इससे क्या होगा आपका, आदान प्रदान हो जाएगा। तो ये था आपका बैक्टीरिया में जनन, ये एनसीईआरटी है। अब है आपके माइकोप्लाज्मा, ऐसे जीवधारी जिनमें कोशिका भित्ति बिल्कुल नहीं पाई जाती है। यहाँ इंपॉर्टेंट लाइन है कि माइकोप्लाज्मा ऐसे जीव होते हैं, प्रोकैरियोटिक जीव होंगे जिनमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। ये सबसे छोटी जीवित कोशिका होती है। माइकोप्लाज्मा क्या होती है आपकी, सबसे छोटी जीवित कोशिका होती है। तो ये आपको ध्यान रखना है। माइकोप्लाज्मा कैसे हैं, सबसे छोटी जीवित कोशिका होगी माइकोप्लाज्मा, जो ऑक्सीजन के बिना भी जीवित रह सकते हैं। जो क्या करेंगे आपके बिना ऑक्सीजन के, अगर ऑक्सीजन नहीं है तो भी क्या कर जाएंगे, वो आराम से आपके जीवित रह जाएंगे। तो ये होती है आपकी सबसे छोटी कोशिका जिसको अपन बोलते हैं माइकोप्लाज्मा।
पानी के अंदर मैं तो हाथ धो रहा था।
मम्मा आप मेरे हाथ हिला दो जब पानी में गया।
इसके अलावा अनेक माइकोप्लाज्मा होते हैं, वो प्राणियों और पादपों में क्या करते हैं, आपके रोग उत्पन्न करते हैं। तो अपन ने देखा कि जो आपका माइकोप्लाज्मा होता है, इसको पीपीएलओ भी बोलते हैं, प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, सबसे छोटा जीव होता है, ठीक है। और ये क्या करता है आपका, ऐसा जीव होता है जिसमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। अब अपन अगला देखते हैं प्रोटिस्टा। अगला देखते हैं अपन प्रोटिस्टा। ये था आपका बैक्टीरिया, इससे जस्ट अगला आएगा आपका प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा अपन ने देखा था प्रोकैरियोटिक, यूकैरियोटिक। इसके अलावा अपन ने देखा कि प्रोटिस्टा में क्या आ जाएंगे, सभी एक कोशिकीय, जैसे मोनेरा और दूसरा वर्ग क्या आता आपका प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा में क्या आ जाएंगे, सभी एक कोशिकीय यूकैरियोटिक। ध्यान रखना, मैंने पंच जगत संकल्पना में भी आपको एक्सप्लेन किया था। सभी एक कोशिकीय यूकैरियोटिक को किसमें रखा गया आपके प्रोटिस्टा में। परंतु इस जगत को सीमाएं अभी भी क्या है, प्रोटिस्टा में सीमाएं निर्धारित नहीं की। ये एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन चल रही है। एक जीव वैज्ञानिक इसको प्रकाश संश्लेषी प्रोटिस्टा कहता है, तो दूसरा क्या बोलता है, अप्रकाश संश्लेषी प्रोटिस्टा। क्यों? क्योंकि यूग्लिनॉइड, जिसमें यूग्लिना आती है, मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया है, वो ऐसा प्रोटिस्टा है जो प्रकाश संश्लेषण भी करता है और नहीं भी करता है, इसीलिए इसकी सीमाएं आपकी क्या आपकी निर्धारित नहीं होती है। तो प्रोटिस्टा क्या होंगे, प्रकाश संश्लेषी। अब क्राइसोफाइटा प्रोटिस्टा क्या आपके वर्ग है, क्राइसोफाइटा, डाइनोफ्लेजिलेट, यूग्लिनाइड, अवपंक, कवक और प्रोटोजोआ, ये सब क्या होंगे आपके प्रोटिस्टा में। इस पुस्तक, इस वाली बुक में आपके प्रोटिस्टा में रखेंगे और अपन को क्या करना, आपकी एनसीईआरटी फॉलो करनी है। तो ये सारे किस में आ गए आपके प्रोटिस्टा में आ गए। अब प्राथमिक रूप से जो प्रोटिस्टा होते हैं जल में रहते हैं, यूकैरियोटिक है तो कोशिका कैसी होगी आपकी, संगठित प्रकार की होगी। कुछ प्रोटिस्टा ऐसे होंगे जिनमें कसाब और पक्षाम भी पाए जाते हैं। कुछ प्रोटिस्टा ऐसे होते हैं जिनमें कसाब भी पाए जाएंगे और पक्षाम भी पाए जाएंगे। अलैंगिक तथा कोशिका संलयन भी होता है, अलैंगिक जनन भी करेंगे और जाइगोट का निर्माण भी होगा और लैंगिक जनन भी करेंगे। तो ये है आपके इंपॉर्टेंट चीज़ें। अब चलते हैं इसका पहला वर्ग क्राइसोफाइटा। इसमें कौन आएंगे, डाइटम तथा सुनहरे शैवाल, जिनको डेस्मिड भी कहते हैं। क्राइसोफाइटा में आते हैं डाइटम तथा सुनहरे शैवाल, जिनको अपन क्या कहते हैं, डेस्मिड। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, डाइटम्स तथा सुनहरे शैवाल किसमें सम्मिलित किए गए हैं, तो आंसर होगा क्राइसोफाइटा। ये स्वच्छ जल में और लवणीय जल दोनों में, तो यहाँ से क्वेश्चन रेयर आने के चांसेस होते हैं। सबको पता है स्वच्छ जल और समुद्री जल दोनों में पाए जाते हैं। इसके अलावा सूक्ष्म होते हैं। कैसे होंगे? बिल्कुल बारीक होंगे, आप नग्न आंखों से इनको नहीं देख पाओगे। इसके अलावा जलधारा के साथ निश्चेष्ट रूप से, निश्चेष्ट का मतलब ये होता है जिस तरफ जलधारा बह रही है उस तरफ ये क्या करते रहेंगे, आपके बहते रहेंगे। डाइटम में कोशिका भित्ति साबुदानी, साबुदानी होती है ना, साबुनदानी, सॉरी, डाइटम में कोशिका भित्ति साबुनदानी की तरह छिद्रित होती है, ठीक है। और इन भित्तियों में सिलिका होती है जिसके कारण ये नष्ट नहीं होती है। छिद्र जैसे अपन साब, अपने साबुनदानी यूज करते हैं ना, उसमें छिद्र छिद्र होते हैं, वैसे इनकी कोशिका भित्ति होती है। पर इनकी कोशिका भित्ति के ऊपर क्या होता है, सिलिका का आवरण होता है, जिससे क्या होती है, कठोर हो जाती है। अब यहाँ से क्वेश्चन पिछले साल 2019 में ये क्वेश्चन आया था, जो डाइटमी मृदा है, डाइटमी मृदा क्या है? तो यहाँ से अच्छा क्वेश्चन होता है कि जब डाइटम जो क्राइसोफाइटा के जीव है डाइटम, जैसे जैसे वो मृत होते जाते हैं तो उनके जो अवशेष होते हैं या उनकी जो कोशिका भित्ति होती है उस वातावरण में धीरे धीरे इकट्ठी हो जाती है, अवशेष छोड़ देती है और करोड़ों वर्षों के बाद वो अवशेष किस में बदल जाते हैं, आपके मृदा में, और इसी को क्या बोला जाता है, डाइटमी मृदा। अब देखो इसके उपयोग है, कण में होने के कारण समुद्र, समुद्र में क्या होती है, कण में होने के कारण इस मृदा का उपयोग किया जाता है। उसमें छोटे छोटे कण होते हैं पॉलिश करने में, तेलों में तथा सिरप के निस्यंदन, निस्यंदन का मतलब होता है छानना। सिरप होती है ना, कप सिरप है, बहुत सारी सिरप्स होती है उनमें। ये समुद्र के मुख्य उत्पाद है, जो डाइटम्स होते हैं ये समुद्र के मुख्य उत्पाद। ये आपको पाँच छः लाइनें दिख रही है पर इनमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं। जैसे क्राइसोफाइटा में कौन आएंगे, डाइटम्स और डेस्मिड। इसके अलावा डाइटमी मृदा, ये तो इम्पोर्टेंट है। दूसरा चलते हैं <clears throat> डाइनोफ्लेजिलेट, ये जीवधारी भी समुद्रवासी होते हैं, ये प्रकाश संश्लेषी होते हैं। क्राइसोफाइटा में क्या था, प्रकाश संश्लेषी हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, पर ये कैसे है, प्रकाश संश्लेषी होते हैं। इनमें उपस्थित प्रमुख वर्णक कैसे कैसे वर्णक होते हैं, पीले, हरे, भूरे अथवा नीले होते हैं। देखो ये डाइनोफ्लेजिलेट, डाइनो का मतलब होता है दो, फ्लेजिलेट का मतलब फ्लेजिला। तो इनका जो वर्णक होता है भूरे हो सकते हैं, नीले हो सकते हैं अथवा लाल दिखाई दे। इनकी कोशिका भित्ति के बाह्य सतह पे, अब अपन देखते हैं नेक्स्ट पेज क्या कह रहा है। इनकी जो कोशिका भित्ति होती है उसकी बाह्य सतह पर सेलुलोज की पट्टिकाएं, वहां किसकी थी, सिलिका की थी, पर डाइनोफ्लेजिलेट में किसकी है आपकी, सेलुलोज की। ध्यान रखना आप, ये किसकी है आपकी, सेलुलोज की पट्टियां बनी हुई हैं।
अधिकतर डायनोफ्लेजिलेट में दो कसाब हो, देखो डायनो का मीन होता है अगर दो कसाब हो गए जिसमें एक लंबवत श्रृंखला और दूसरा अनुप्रस्थ रूप में पट, भित्ति पट्टियों के बीच में होती है। डायनोफ्लेजिलेट कैसे होते हैं? लाल जो डायनोफ्लेजिलेट होते हैं वो संख्या में ज़्यादा होंगे और क्या करेंगे, कई बार इतने ज़्यादा संख्या में हो जाते हैं कि समुद्र में ऐसे लगता है जैसे विस्फोट हो रहा हो, समुद्र में ऐसे लगता है जैसे आपका विस्फोट हो रहा हो, जिससे समुद्र का जल ऐसे दिखता है लाल लाल तरंगों, इसको बोलते हैं रेड टाइड्स, इसको बोला जाता है आपका रेड टाइड्स। जैसे आपके रेज निकलती है वैसे वैसे इसमें से निकलती रहती है और इसको बोलते हैं रेड टाइड्स। और ये होता है आपके डायनोफ्लेजिलेट की वजह से, ठीक है। इसके अलावा इनके जो बॉडी का सब्सटेंस होता है, इन जीवों से एक विषैला पदार्थ निकलता है, जिससे क्या होगा, उस एरिया के जो भी मछली होंगे, अन्य जीव होंगे, वो सब क्या हो जाएंगे आपके, नष्ट हो जाएंगे। इसीलिए इसको बोला जाता है आपका रेड टाइड्स, मत हो
अरे एक और एक और।
ठीक है। इसके उदाहरण दे रखा है गोनियालेक्स, इसके उदाहरण है आपका गोनियालेक्स। अब देखते हैं युग्लिनोइड, अगला कौन सा आपका युग्लिनोइड। युग्लिनोइड में कैसे होंगे, स्वच्छ जल में पाए जाने वाले होंगे। स्वच्छ जल में पाए जाने वाले जीवधारी किसमें होंगे आपके, युग्लिनोइड में। स्थिर जल में पाए जाएंगे। इनमें कोशिका भित्ति की जगह जगह प्रोटीन युक्त पदार्थ की परत पाई जाती है। इनमें जो कोशिका भित्ति होगी वहाँ क्या होगी, प्रोटीन की पतली सी परत पाई जाएगी और वो किसकी होगी, पेलिकल की होगी। ये थोड़ा लची। अपन देख रहे थे युग्लिनोइड, युग्लिनोइड में वो जीव आते हैं जो स्वच्छ जल में पाए जाते हैं। इसके अलावा इनमें क्या होगी, कोशिका भित्ति होगी, वो जगह जगह प्रोटीन युक्त पदार्थ की एक पतली सी परत पाई जाती है, जिसको क्या बोलेंगे अपन, पेलिकल बोलेंगे। और ये पेलिकल ही क्या करती है, इनको लचीलापन प्रदान करती है। ये जो भी होंगे उनको क्या करेगी, लचीला प्रदान। अब देखो जो युग्लिनोइड होते हैं इनमें कसाब भी पाए जाएंगे, एक हो सकते हैं, दो हो सकते हैं। इसके अलावा ये सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण कर लेंगे और जब सूर्य का प्रकाश अनुपस्थित रहेगा तो ये क्या कर लेंगे, आपके विषमपोषी की तरह व्यवहार कर लेंगे। तो यहाँ एक स्टेटमेंट दे रहा है, आश्चर्यजनक रूप से युग्लिनोइड में पाए जाने वाले वर्णक उच्च पादप में उसे वर्णकों के समान होते हैं। क्या कह रहा है, युग्लिनोइड में जो वर्णक है वो ऐसे लगते हैं जैसे उच्च कोटि के जो पादप है उनमें। और इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है आपका युग्लिना। आपको दिख ही रहा है डायग्राम, युग्लिना ऊपर वाला युग्लिना जिसमें एक कसाब है, इसके अलावा नीचे वाला आपका <clears throat> paramecium वो अपन अब देखेंगे अगले में। अब है आपका अवपंक कवक। अब देखो कवक क्या होते हैं आपके, मृत पोषी प्रोटिस्टा होते हैं। कवक वो होते हैं जो मृत सड़े गले पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं अपन, कवक। ये देखो दे रखा है यहाँ, सड़ती हुई टहनियों तथा पत्तों के साथ गति करते हुए जैविक पदार्थ, जो भी जैविक पदार्थ होंगे, जो भी जीवित होंगे, उनका क्या करेंगे, भक्षण करेंगे।
अनुकूल परिस्थितियों में समूह बनाएंगे। जैसे परिस्थितियां अनुकूल, अनुकूल का मतलब फिर बाहर से रिपीट कर रही हूँ, <clears throat> वातावरण में मॉइस्चर होगा, नमी होगी, ऑक्सीजन होगी, प्रॉपर मात्रा में फूड होगा। इसके अलावा समूह को क्या बोलते हैं? प्लाज्मोडियम। ये ध्यान रखना, प्लाज्मोडियम। एक तो होता है प्लाज्मोडियम वो जो मलेरिया फैलाता है, वो वाला प्लाज्मोडियम नहीं, ये ध्यान रखना। जो कई फीट तक लंबाई हो सकती है। प्रतिकूल परिस्थितियों में क्या करेंगे? बिखर जाएंगे और फनल बनाएंगे। इन बीजाणुओं का परिक्षेपण वायु के साथ, तो कवक क्या होते हैं आपके? वायु के साथ भी फैल सकते हैं, वायु में उड़ के भी आ सकते हैं, और जिसकी वजह से क्या होता है, इनका इन्फेक्शन हो सकता है। अब चलते हैं अपने प्रोटोजोआ पे। सभी प्रोटोजोआ कैसे होंगे आपके? परपोषी होते हैं, परभक्षी होते हैं और परजीवी होते हैं। ये प्राणियों के पुरातन संबंधी है। पुरातन का मतलब होता है आदिकाल से ये प्राणियों के साथ रहते हैं। प्रोटोजोआ को चार समूहों में बांटा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अमीबीय प्रोटोजोआ मतलब वो प्रोटोजोआ जिनका आकार कैसा आपका अमीबा जैसा है। यहाँ एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये जीवद्वारी स्वच्छ जल, समुद्री जल और नम मृदा में भी पाए। अब देखो ये मृदा में आ चुके हैं। इनमें कूटपादों, देखो अमीबा आपने सबने देखा होगा, अमीबा की आकृति कैसी होती है? इर्रेगुलर होती है। अमीबा कैसा होता है आपका? इर्रेगुलर शेप का होता है, जिसकी कोई निश्चित आकृति नहीं होती है। तो अमीबा में पाए जाते हैं आपके कूटपाद, ठीक है। तो इन कूटपादों से अपने शिकार को पकड़ता है। इनके समुद्री प्रकारों की जो समुद्र में रहते हैं आपके प्रोटोजो सॉरी अमीबीय प्रोटोजोआ, उनमें सिलिका पाई जाएगी। जैसे एंट अमीबा परजीवी, देखो एंट अमीबा जो परजीवी है, एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका, इससे होते हैं आंतों के दस्त। एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका जिससे होते हैं आपके आंतों के दस्त। ये अपने अगर जयपुर डिस्ट्रिक्ट की बात की जाए तो 90% वाटर में आपके एंट अमीबा का इन्फेक्शन है। ये एंट अमीबा क्या करता है आपके कंटामिनेटेड वाटर की, दूषित प्रदूषित जल की थ्रू क्या करता है आपके शरीर में पहुंच जाएगा और आपकी जो आंत है उसमें इन्फेक्शन करेगा और आपके दस्त होंगे और इतना भयंकर पेन होगा जैसे अपेंडिक्स का पेन होता है। पर अगर आप इसका ट्रीटमेंट लेते हो तो इसको रिमूव भी किया जाता है। तो यह है एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका, ठीक है। अब अपन नेक्स्ट देखते हैं। ये था आपका एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका, मतलब जिसमें कूटपाद पाए जाते हैं। दूसरा है कसाबी प्रोटोजोआ, मतलब वो प्रोटोजोआ जिनमें कसाब पाए जाते हैं, ठीक है। सिंपल सी बात है, इनमें कसाब होंगे। परजीवी कसाबी प्रोटोजोआ बीमारियां फैलाते हैं, जैसे निंद्रालु रोग, मतलब वो बीमारी जिसमें व्यक्ति नींद में उठ के रवाना हो जाता है, वो होती है आपकी निंद्रालु बीमारी। ये होती है प्रोटोजोआ की एक स्पीसीज है ट्रिप्नोसोमा।
निंद्रा रोग किसकी वजह से होता है? ट्रिप्नोसोमा। अब देखो ये एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है तो आपको याद तो रखना ही पड़ेगा, क्योंकि एनसीईआरटी के एग्जाम्पल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो कशाबी प्रोटोजोआ जिसका एग्जाम्पल है ट्रिप्नोसोमा, इससे होती है निंद्रालु बीमारी। अगला है पक्षांबी प्रोटोजोआ, ये जलीय तथा अत्यंत सक्रिय गति करने वाले, मतलब जल में रहेंगे और तेजी से गति करेंगे, क्योंकि इनके शरीर पर हजारों की संख्या में पक्षांब पाए जाते हैं और ये लयबद्ध गति करते हैं, ठीक है। जैसे पैरामीशियम, पिछले पेज में अपन ने देखा था पैरामीशियम, तो पैरामीशियम का चित्र है, उसमें जो पक्षांब होंगे वो क्या होंगे, पूरे शरीर पे होंगे, तो लयबद्ध गति करेंगे, ठीक है। कारण जल से पूरित भोजन ग्लेट की तरह भेज दिया था, मतलब जैसे आपके एक दिशा में गति करेंगे तो ग्लेट होता ना निगलने, उससे आपके भोजन चला जाता है। ये पक्षांबी प्रोटोजोआ। इसके अलावा अगला है स्पोरोजोआ। अब देखो यहाँ अच्छा क्वेश्चन बनेगा, जो मलेरिया परजीवी होता है वो स्पोरोजोआ वर्ग में आता है, वो किस में आता है आपका, स्पोरोजोआ में। इस समूह में विविध जीवधारी आते हैं जिनका जीवन चक्र में संकरण करने योग्य बीजाणु, बीजाणु बीज से मतलब नहीं है, ये एक अलैंगिक जनन का प्रकार है। तो ये संक्रमण अवस्था पाई। सबसे कुख्यात कौन है, प्लाज्मोडियम मलेरिया। देखो सबको पता है मलेरिया, ज़्यादातर लोग ये समझते हैं मलेरिया किससे होता है, आपके मादा एनाफिलीज मच्छर से। ये आपकी गलत धारणा है, मलेरिया होता है आपके प्लाज्मोडियम स्पोरोजोआ के जीव से, या प्लाज्मोडियम जो स्पोरोजोआ का एक सदस्य है। और जो मादा एनोफिलीज मच्छर होती है वो कैरी करती है, मतलब इसको गाड़ी में बिठा के लाने और ले जाने का काम कौन करती है, आपकी मादा एनोफिलीज मच्छर करती है, ठीक है। तो ये था आपका प्रोटोजोआ। अगला वर्ग चलते हैं अपन कवक या फंजाई जगत। अब देखो कवक का मतलब ही ये होता है कि परपोषी जीव, वो जीव जो दूसरों से अपना पोषण प्राप्त करते हैं वो क्या कहलाएंगे आपके <clears throat> कवक, ठीक है। परपोषी जीवों में फंजाई का जीव जगत, देखो फंजाई वैसे तो आपके अनलिमिटेड है, हर जगह पाई जाएगी। इसके अलावा अगर आप सिंपल सी बात में देखें, जैसे आपके रोटी है, संतरा है, ये सड़ जाते हैं, रोटी पे ब्लैक ब्लैक से बुफन सी आ जाती है, वो कौन है, आपके फंजाई है। संतरे के छिलकों को आप रख दो वो सड़ जाएंगे, ब्लैक ब्लैक हो जाएंगे, वो क्या आपके फंजाई है। मशरूम, कुकरमुता, टोडस्टल भी फंजाई है। देखो एक वो सांप की छतरी निकलती है वो भी आपकी फंजाई है, मशरूम है वो भी फंजाई है। तो फंजाई खाने योग्य भी होती है और जहरीली भी होती है, ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। सरसों की पत्तियों पर सफ़ेद सफ़ेद धब्बे बन जाते हैं, वो भी किसकी वजह से होते हैं, आपके फंजाई की। अब अपन यहाँ इंपॉर्टेंट बात करते हैं यीस्ट का उपयोग रोटी तथा बियर, तो जो बेकरी इंडस्ट्री होती है जहाँ चीज़ बनती है, पिज़्ज़ा बनता है, इसके अलावा आपके केक बनता है, इन सब में किसका, इडली है, डोसा, इन सब में किसका यूज किया जाता है? तुरंत आपको खमीर उत्पन्न करने के लिए यीस्ट का उपयोग किया जाता है। तो बेकरी इंडस्ट्री की बैकबोन कौन है? आपका यीस्ट है, ठीक है। इसका नाम होता है सेकेरोमाइसिटीज सेरिवेसी, इसका नाम होता है सेकेरोमाइसिटीज सेरिवेसी। ये कई जगह आएगा, मैं आपको फिर से एक्सप्लेन कर दूंगी। इसके अलावा जो बियर है, एल शराब है, वो सब किससे बनाई जाती है? आपकी फंजाई से। इसके अलावा फंजाई के यूजफुल यूज भी है और हानिकारक प्रभाव भी है। अन्य फंजाई पौधों तथा जंतुओं में रोग करते हैं। उदाहरण के लिए गेहूं में होता है किट रोग। गेहूं के जो दाने होते हैं ब्लैक ब्लैक हो जाते हैं, उसको बोलते हैं किट रोग, और ये होता है पक्षीनिया के कारण, पक्षीनिया फंजाई का नाम है। अब देखो पेनिसिलियम, मैंने पहले भी आपको एक लेक्चर में बताया था, पेनिसिलियम नोटेटम, ये क्या है? आपकी एक फंजाई है जिससे पेनिसिलियम औषधि प्राप्त की जाती है, और यही वो पहली औषधि है जिसका निर्माण किया गया था। और ये कौन थी आपकी? आपकी फंजाई थी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अपन, फंजाई विश्वव्यापी है, हवा, जल, मिट्टी, जंतु, पौधे हर जगह मिल जाएगी, गर्म तथा नम स्थानों दोनों पे मिल जाएगी, ठीक है। अब देखो फंजाई का जो शरीर होता है तंतु जैसा होता है, धागे धागे जैसा होता है। एक तंतु को बोलते हैं हाइफी। एक तंतु, अपन जब फंजाई डिटेल से पढ़ेंगे, फंजाई जगत एक अलग से फंजाई का वर्गीकरण पढ़ेंगे तब देखेंगे अपन। इसके अलावा जो पूरा शरीर होता है, जाल होता है, उसको बोलते हैं माइसीलियम। यीस्ट जो एक कोशिक है, ज़्यादातर फंजाई बहुकोशिकीय होती है, और यीस्ट कैसा आपका एक कोशिकीय है। पतली धागे की तरह संरचनाएं होती है, इन्हें कवक तंतु, आ गया आपका कवक तंतु कहते हैं, और इसको कवक जाल कहते हैं। कुछ कवक तंतु सतत नलिकाकार संरचना होते हैं, जिसमें केंद्रक क्या होंगे आपके, बहुकेंद्रक होंगे और कोशिका द्रव भर भरा होता है, जिन्हें संकोशिक कवक कहते हैं। ऐसा कवक जिसमें एक से ज़्यादा केंद्रक हो उसे संकोशिक कवक कहते हैं। अन्य कवक तंतुओं पट होंगे, बीच बीच में सेप्टा पाए जाएंगे। फंजाई की कोशिका देखो ये इंपॉर्टेंट है, मैंने अंडरलाइन कर दिया है। फंजाई की कोशिका काइटिन और पॉलीसेकेराइड से बनी होती है। जो फंजाई होता है उसकी कोशिका काइटिन और पॉलीसेकेराइड से बनी होती है। अधिकांश फंजाई परपोषी होते हैं, मृत ब्रस्टेड मतलब खत्म होने वाले घुलनशील कार्बनिक पदार्थों को अवशोषित करते हैं, मृत जीवी होते हैं। जो फंजाई सजीव पौधों जंतुओं में रहते हैं उन्हें परजीवी, मृत से बनाएंगे वो मृत जीवी, सजीवों से लेंगे वो परजीवी कहलाते हैं। अब देखो शैवाल और लाइकेन के साथ भी ये सहजीवन बिताते हैं, शैवाल और लाइकेन के साथ भी सहजीवन बिताते हैं। अगर लाइके शैवाल सॉरी शैवाल सॉरी शैवाल के साथ अगर फंजाई रह रहा है तो उसे कहेंगे अपन लाइकेन, और उच्च कोटि के पादपों के साथ रहता है तो उसे कहेंगे माइकोराइजा।
फंजाई में जनन किससे होता है वो अपन कल देखेंगे। आप इस टॉपिक को देखना, मैं आपके ऐसे अल्टरनेट ऐसे भी क्लासें लगाऊंगी। पॉइंट टू पॉइंट अपन एनसीईआरटी देखेंगे और अपन डिस्क्रिप्शन करके वैसे क्लास भी होगी। Thank you. पढ़ते रहिए, घर पे रहिए, सेफ रहिए। आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप प्लीज़ कमेंट्स करिए।